गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with ravi thakur पर। चलिए आज के the Hindu editorial vocabulary की शुरुआत करते हैं। आज की वोकैबुलरी का पहला वर्ड है डास्टर्डली। डास्टर्डली यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है कायर, कायर होना, कायरता दिखाना, कायर होना, डरपोक होना या फिर नीच होना, उसे बोला जाता है dastardly. If you describe an action as dastardly, you mean it is wicked and intended to hurt someone. That is called dastardly. अगला शब्द है prominent. P R O M I N E N T, prominent. P R O M I N E N T, prominent. ये शब्द यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है ऐसा कोई व्यक्ति जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो, विख्यात हो, प्रमुख, विशिष्ट या महत्वपूर्ण होना, बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन होना, उसको बोला जाता है prominent. Someone who is prominent is important and well known, that is called prominent. अगला शब्द है कॉन्स्पिरेटर। कॉन्स्पिरेटर यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है ऐसा कोई व्यक्ति जो किसी के खिलाफ किसी तरह की कोई साजिश रचे, षड्यंत्र रचे, षड्यंत्रकारी, राजद्रोही या फिर विश्वासघाती हम बोल सकते हैं, उसको इंग्लिश में बोला जाएगा conspirator. A conspirator is a person who joins a conspiracy, that is called conspirator. अगला शब्द है एप्रीहेंडेड। एप्रीहेंडेड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है पुलिस के द्वारा पकड़कर गिरफ्तार किया जाना, जेल में डाल दिया जाना, उसे बोला जाता है apprehended. If the police apprehend someone, they catch them and arrest them, that is called apprehended. Next word है एक्स्ट्राडिशन। एक्स्ट्राडिशन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी एक देश के द्वारा किसी दूसरे देश को मुजरिम, अपराधी या फिर व्यक्ति का प्रत्यार्पण करना, वापस भेज दिया जाना उसे उसके देश, उसे बोला जाता है extradition. The surrender of an accused और convicted person by an by one state or country to another, that is called extradition. कोई एक विशेष ट्रीटी के तहत, कोई एक विशेष संधि के द्वारा किसी अपराधी को, किसी मुजरिम को किसी उसके दूसरे देश को सौंप दिया जाना, वापस भेज दिया जाना उसके अपने देश, प्रत्यार्पण करना उसका, उसे बोला जाता है एक्स्ट्राडिशन। अगला शब्द है एक्विटेड। एक्विटेड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है दोष से मुक्त हो जाना, अपराध से मुक्त कर देना किसी को, निर्दोष साबित होना, उसे बोला जाता है acquitted. Declared not guilty of a specific offence or crime, legally blameless, that is called acquitted. इस डॉक्यूमेंट की पीडीएफ को आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप से जोड़ सकते हैं। इस डॉक्यूमेंट की पीडीएफ के लिए, इस जो डॉक्यूमेंट की जो vocabulary की जो पीडीएफ है आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगी। मेरे टेलीग्राम ग्रुप का नाम है study with ravi thakur, तो इस डॉक्यूमेंट की पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगी। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर मेरे टेलीग्राम ग्रुप के लिंक को एक्सेस कर सकते हैं। अगला वर्ड लेते हैं। अगला वर्ड है कंटेनमेंट। कंटेनमेंट यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी भी परिस्थिति पर, किसी भी काम पर अपना नियंत्रण रखना, अपना काबू में काबू पाना, उसको अपने कंट्रोल में रखना, उसको बोला जाता है containment. The containment of something dangerous और unpleasant is the act of और process of keeping it under control within a particular area और place, that is called containment. अगला शब्द है कॉम्प्लेसेंसी। कॉम्प्लेसेंसी यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है अपने आप से सेटिस्फाइड होना, सेटिस्फेक्शन होना, स्वयं से संतुष्ट होना, हम बोल सकते हैं आत्मसंतोष होना, उसे बोला जाता है इंग्लिश में complacency. The feeling you have when you are satisfied with yourself, that is called complacency. अगला शब्द है रिडंडेंट। रिडंडेंट यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है ऐसा कोई काम या ऐसी कोई बात जो बिल्कुल गैर ज़रूरी हो, फालतू हो या फिर व्यर्थ का कोई काम होना, उसे बोला जाता है redundant. Something that is redundant is unnecessary. अगला शब्द है एंट्रेंस। एंट्रेंस यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी भी क्षेत्र में, किसी भी बिजनेस में या किसी भी कंपटीशन में प्रवेश करने वाला, जो एंटर करे कोई व्यक्ति, उसे बोला जाता है entrance. A person who enter, enters a profession, competition, exam, university, etc. That is called entrance. अगला शब्द है रीटरेट। रीटरेट यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी बात को बार बार कहना, जोर दे के उसको बार बार दोहराते रहना, उसे बोला जाता है reiterate. To repeat an opinion, statement that has already been said to make the meaning clear और to emphasize it, that is called reiterate. अगला शब्द है इंटरवेंशंस। इंटरवेंशंस यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी भी काम में अड़ंगा डालना, व्यवधान उत्पन्न करना या फिर हस्तक्षेप करना, उसे बोला जाता है interventions. Intervention is the act of intervening in a situation, that is called interventions. अगला शब्द है अबंडेंट। अबंडेंट यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी भी चीज़ का त्याग कर देना, उसको छोड़ देना पूरी तरह से, उसको बोला जाता है abandoned. Left completely and no longer used और wanted, that is called abandoned. अगला शब्द है सीवियर। सीवियर यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है ऐसा कोई काम या ऐसी कोई बात जो बेहद गंभीर हो, सख्त हो, कठिनाई कठोरता से भरी हो, उसे बोला जाता है सीवियर। एक्सट्रीमली बैड और serious, that is called severe. और आज की vocabulary का अंतिम शब्द है रिगर। रिगर यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है ऐसा कोई काम, ऐसा कोई प्रोसेस जो बहुत ज़्यादा कड़ाई से किया जाए, बहुत ज़्यादा कठोरता के साथ किया जाए, बहुत ज़्यादा सावधानी बरती जाए जिस काम को करते हुए, उसे बोला जाता है rigour. If you refer to the rigours of an activity और job, you mean the difficult, demanding और unpleasant things that are associated with it, that is called rigour.
तो ये आज के vocabulary का अंतिम शब्द था। यदि आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, आपने वीडियो से कुछ सीखा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आज के vocabulary में इतना ही। Thank you, thanks for watching.